हेलो दोस्तों, thanks for coming in this video. दोस्तों एक्सेल की इस सीरीज में आज हम view Tab पर पहुंच चुके हैं और view Tab में जो फर्स्ट ऑप्शन होता है workbook view, उसका यूज हम कैसे कर सकते हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। वो जब हम प्रिंट करते हैं कोई भी चीज़ तो हमें उसका यूज़ करना पड़ता है, तो उसे समझना काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है कभी-कभी हम लोगों के लिए। तो आज हम उसका यूज़ देखेंगे, उसे हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज का वीडियो।
दोस्तों हम आ चुके हैं अपनी लैपटॉप की स्क्रीन पर। अब हम देखेंगे view Tab में normal view, page break preview and page layout view, इन सब का यूज़ हम कैसे कर सकते हैं, जो कि इम्पोर्टेंट होता है जब हम अपनी फाइल को कोई भी प्रिंट करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले जो ऑप्शन मिलता है normal view. Normal view क्या होता है दोस्तों, जो हम सिंपली यहाँ पर देख रहे हैं और जो हम वर्क करते हैं एक्सेल पर, ये सिर्फ normal view में आ जाता है। ठीक है, ये सिंपल क्या हो गया normal view. जैसे हम न्यू सीट पर आते हैं तो ये क्या हो गई, एक normal view हो गई दोस्तों। ठीक है, ये तो होगा हमारा normal view. एंड अब अब नेक्स्ट जो ऑप्शन मिलता है वो होता है Page brake preview. इस ऑप्शन का यूज़ हम कैसे करते हैं दोस्तों, इसमें सिंपली होता क्या है, जैसे हम आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर हमें शो करके दिखाएगा कि जितना भी हमारी सीट पर डेटा होगा वो पेज वन में कितना प्रिंट होगा एंड पेज टू में कितना प्रिंट होगा। जैसे कि यहाँ पर पेज वन आप देख रहे होंगे, पीछे लिखा भी हुआ है, तो पेज वन में जो डॉट डॉट जो लाइन दिख रही है ना, यहाँ तक पेज वन में क्या होगा, प्रिंट होगा जब हम प्रिंट करेंगे। एंड पेज टू में क्या होगा दोस्तों, यहाँ से यहाँ तक प्रिंट होगा। जैसे कि अभी हम आपको इसे हटा देते हैं फिलहाल के लिए, normal view पर आते हैं एंड फाइल में जाके अभी हम आपको शो करके दिखा देते हैं। फाइल में गए, प्रिंट में गए। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं पेज वन में कितना आ रहा है, उतना ही डेटा आ रहा है जहाँ पर वो शो कर रहा था, एंड जो बचा हुआ डेटा वो पेज टू में आएगा। जैसे कि हम यहाँ पर स्क्रॉल करके नीचे आ जाते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पेज टू है, इसमें पेज टू में इतना डेटा आएगा। तो सिंपली दोस्तों था क्या कि पेज Page brake preview यही है कि वो हमें डिवाइड करके बता देता है कि आपका जो डेटा आपने यहाँ पर नोट डाउन किया है वो कितने पेजों में डिवाइड होके प्रिंट होगा। ठीक है, अब जैसे कि हमारा डेटा यहाँ तक ही होता और हम चाहते हैं कि जैसे कि ये जो सीट है इतनी हमारी एक पेज पर आए, तो सिंपली हमें क्या करना होगा, यहाँ पर जो डेटा है उसे हम थोड़ा सा यहाँ कर देते हैं। ये ये देखिए आप, डी कॉलम को मैंने हाइट सा कर दिया है। हाइट करने के बाद ये हमारी जो पूरी सीट है, एक सीट तो ये हो गई। ठीक है, एंड अभी भी आप देख रहे होंगे ये जो बीच में ये लाइनिंग दिखाई दे रही है ना, ये है हमारी, यहाँ तक का डेटा प्रिंट होगा। अब हम क्या करते हैं, सी वाली को भी थोड़ा सा और कर देते हैं। अब देखिए दोस्तों, अब हमारी जो सीट है वो पूरी प्रिंट होगी यहाँ तक, क्योंकि आप ये लाइनिंग देख रहे हैं, इससे इस साइड वाली क्या होगी एक पेज पर और इससे इस साइड वाली ये दूसरे पेज पर। तो यही थी हमारी क्या Page brake Preview, जो हमें लाइनिंग में डिवाइड करके बता देता है कि आपके इतना पेज वन में होगा, इतना पेज टू में होगा। तो सिंपल I know कि अब आप समझ गए होंगे। अब थर्ड जो ऑप्शन मिलता है इंपॉर्टेंट है, पेज लेआउट। ये दोस्तों होता क्या है कि जब हम वर्क कर रहे होते हैं, जैसे कि अभी हम यहाँ पर पेज लेआउट ले लेते हैं। अब दोस्तों क्या हो रहा है कि ये पेज लेआउट में हमें शो करके दिखा रहा है ये एक पेज पर प्रिंट हो रही है, ये दूसरे पेज पर। अब पेज लेआउट में हमें फ़ायदा क्या होता है, एडवांटेज इसका ये यहाँ पर हेड एड हेडर लिख कर आ जाता है। जैसे कि हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि ये किससे रिलेटेड है, तो हम बोल सकते हैं कि ये मार्कशीट है। ठीक है दोस्तों, ये बोल दिया। ठीक है, एंड यहाँ पर क्या है, यहाँ पर अपने आप ही हेडर पर मैंने यहाँ पर दिया तो सारे पेज में मार्कशीट अपने आप ही हेडर में लिख गई होगी। अब हम बहुत सारा वर्क करना चाहते हैं एक्सेल में, तो हमने इस डायरेक्ट एक बार दे दिया तो हर पेज पर आप अब नीचे ले गए आकर आपको दिखाते हैं। देखिए ये ऐड फुटर हो रहा है। अब यहाँ पर क्या होता है, फुटर भी आप देख सकते हैं। जैसे कि आप स्कूल का कोई भी नेम लिख सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पर लिख देता हूँ सी पी वी एन, जिसमें मैं पढ़ा हुआ हूँ, इंटर कॉलेज। ठीक है, तो दोस्तों आप ये भी लिख सकते हैं। आप ये देखिए यहाँ पर आ गया, तो ये हो गया सिंपल। अब देखिए, अब हम जैसे कि दूसरे पेज पर आते हैं, जैसे कि ये दूसरा पेज आ गया। ठीक है, अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर मार्कशीट देखिए अपने आप ही आ रही है। जैसे कि हम यहाँ पर क्लिक किया, मार्कशीट अपने आप हेडर में लिखी हुई है। ऐसी फुटर में भी दूसरे पेज में अपने आप ही, मुझे हर बार हर पेज पर लिखने की कोई ज़रूरत नहीं होगी। तो ये सिंपल क्या था दोस्तों, पेज लेआउट व्यू। ठीक है दोस्तों, ये तीनों ऑप्शन आई होप कि आपके समझ में आ गए होंगे। अब अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है दोस्तों तो ज़रूर सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
तो दोस्तों आई होप कि अब आपको समझ में आ गया होगा कि workbook view क्या होता है। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करना दोस्तों, घंटी के बेल आइकन को दबाना मत भूलना, लाइक करना, कमेंट करके कोई भी क्वेश्चन हो तो ज़रूर पूछ लेना। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।